कि यह लो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल फ्रेंट्स का आज दो कलर में हम बहुत ही प्यारा सा बिल्कुल अलग तरीके का पुरानी चुन्नी से डोर मैट बनाएंगी देखिए पुरानी चुन्नी या साड़ी का यह बहुत ही अच्छा सा ही हुज है अगर आपके पास पु कोर्ण भी बना सकते हैं तो मेरे पास यह पुरानी चुन्नी थी देखिए व 1 म्ह गया इसरह से पट्य का लिए हैं इस में भोट जादा चोड़ी पट्या नडिकाटे το veio अच्छा शूंदर सा हमारा लिम्यार्या बट बनेडे देखिए पुराने चुन्दी या साड़ी का बहुत ये अच्छा सा यूज है और आसानी से आपसे डॉर्मेट बना सकते हैं तो देखिएगा डॉर्मेट बनाने के लिए हम यहाँ पर एक नोट बनाएंगे नोट आप जिस तरह से भी बनाते हैं उसी तरह से बना लेजिएग एक, दो, तेन, चार, पाच, छे, छे चेन बनाई हमने यहाँ पर छे चेन बनाने के बाद देखिएगा जो सबसे लास्ट वाली चेन डाले थी हमने इस चेन में हम स्लिप स्टिच बना लेंगे इस तरह से ऐसे पकड़ेंगे इस तरह से पकड़ा और ऐसे किरोशिया को निकाल लेंगे ऐसे और इस तरह से निकाल लेंगे तो यह स्लिप स्टिच कर दिया हमने यहाँ पर देखिएगा अब हम तीन चेन बनाएंगे एक, दो, और यह तीन, तीन चेन बनाई इस हूल के अंदर किरोशिया को डालेंगे और इस पट्टी को देखेगा साथ में दबाते वें चलेंगे ताकि हमारा डॉर मैट फनीशिंग के साथ बनके है और देखिएगा एक बार फिर से डबल क्रोसिया बना लेंगे फिर से देखिएगा यहां पर एक बार फिर से डालेंगे और डबल क्रोसिया बना लेंगे यह तीन बार डबल क्रोसिया बना लिया इस तरह से यहां से थोड़ा सा टाइट करते वे जाएंगे फिर देखिएगा दो चेन बनाएंगे, एक, दो, दो चेन बनाई और यहाँ पर फिर से हम तीन बार डबल क्रोस्या बनाएंगे, देखेगा, इस तरह से पट्टी को साथ में दबाते वह चलेंगे, जो यह हमने छोटी सी गाठ लगाते वग छोड़ी थी, ताकि हमारा डोर में फिनीशिंग के स साथ बनके आए, एक बार बढ़ाया, डबल क्रोस्या, दो बारा से बनाएंगे, एक बार फिर से बनाएंगे, तो देखेगा, तीन डबल क्रोस्या बनाएं और इसे इस तरह से टाइट कर देंगे, फिर से दो चेन बनाएंगे, वह तीजी है, बिगनर भी से आसानी से बन सक प्रफितना प्यारा सा डूर मेट बनके आएगा कि आप अगर आपने डॉर पर डालेंगे तो सब पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाया तो देखेगा फिर से हम यहां पर तीन डबल कुरोशया बनाएंगे इस तरह से बनाए और ऐसे ठीक है देखेगा फिर दो चेन बनाए दो चेन बनाने के बाद हम यहां पर फिर से तीन बर डबल कुरोशया बनाएंगे देखेगा इसे थोड़ा सा लू जातों से बनाते जाएगा इस तरह से बनाया और यहां पर देखेगा एक बर फिर से बनाएंगे कि अ गरें देखे तो चेन बनाएंगे इस तुरह से और यह लास्ट वाले जो हमने पहले तीन चेन बनाए थी उस चेन में इस तरह से शीप स्टीच कर देंगे इस तरह से देखेजा इस तरह से बन के आएगा और अब इस्तरह से निकालेंगे और एक पर यह से निकालेंगे क्योंकि हमें पट्टी को यहां पर लेता है अब आम यहां पर second color add करेंगे, तो second color add करने के लिए देखेगा इस तरह से पकड़ेंगे और इस तरह से बना लेंगे, यह देखेगा, तीन chain बनाई, इसको यहां पर tight कर देंगे, यह दो chain और एक तीन chain, तीन chain बनाई, वापिस इसी hole में डालेंगे, एक बार फिर से डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर से इसी हूल में डालेंगे और एक बार फिर से डबल क्रोसिया बनाएंगे ऐसे फिर दो चेन बनाएंगे एक दो दो चेन बनाई और यहां पर वापिस इसी में इसी ओल में जहाँ पर यह तीन डऴल कुरोसई देखिएगा दो डबल क्रोसिया यह बनाए है और एक डबल क्रोसिया जो तीन की चेन बनाई है और वापिस इसी मैं तीन भार से फिर से डबल quiiens बना लेंगे तो देखिएगा फोती प्यारा सा बिल्कुल अलग तरीके का दोर मेट बनके आएगा यह हमारा इस तरह से देखिएगा यह बनाया इस तरह से बनके आएगा फिर देखिएगा यहां पर हम कोई भी चेन नी बनाएंगे इस अगले वाले में यहां पर फिर से डबल क्रोशिया बनादेंगे ऐसे एक, दो, तीन देखीगा इस तरह से और फिर दो चेन बनाएंगे थोड़ा सा अलू जाथू से बनाते जाएएगा ताकि इसमें जोलना पड़ें और फिर से तीन चेन बनाएंगे तीन बार डबल क्रोसिया बनाएंगे दो चेन बनाने के बाद दो फिर से तीन ठीक है? इस तरह से बनाएंगे फिर देखेगा यह पर फिर से इस वाले में बनाएंगे तीन भार डबल क्रोशिया एक दो यह देखेगा इस तरह से हमने इसमें इस तरह की सेप लेके आने है तो हमने इस तरह से इसी बनाया है अब देखेगा हम यहाँ पर पूरा रांड हमारा कंप्रेट हो गया है यहाँ पर अब हम जोह पर तीन चेन बनाई थी वह पर इसे स्लिफ स्टिस कर देंगे यहाँ ठीक है देखिए इस तरह से निकालेंगे इसे हम स्लीव टिस्ट बोलते हैं फिर देखेगा यहां पर हम इसे एक बार निकालेंगे और एक बार यहां पर जहां बीच में लेके आये थे यहां पर फिर से निकालेंगे अब हम यहां पर सेकेंड कलर यूज करेंगे पिंक वाला क्योंकि हमें color change करके यह दो रंग में बनाना है इसलिए इसको green वाले को tight कर देंगे इस तरह से फिर तीन chain बनाएंगे एक दो तीन तीन बनाई थोड़ा सा लू जात्थों से बनाते जाएगा तो भूत ही प्यारा सबन के आएगा इसमें कोई जूल वगारा नहीं आएगा तो देखिएगा एक बार डबल दो बार डबल को से एक ये तीन की chain बनाएं एक ये बना लिया फिर से देखिएगा यहां पर तीन बना लिए दो चेन बनाएंगे को और इस तरह से देखिएगा फिर से इसके अंधर से इसी के अंदर एक बार फिर से तीन बार डबल करूसिया बनाने हैं दो चेन बनाने के बार इसी तरह से बनाते वे जाएंगे देखिएगा मैं आपको दिखा yourself की देखिएगा इस तरह से बनके आया अब हमें चेन नी बनानी है जो यह बीच में यह बार डबल क्रोष्या फिर से बनाना है तो यह इस तरह से हमारा यहाँ पर अब मैंट बनेगा तेन बार डबल करो सिया बनाएंगे आसे admits कि अगर अगर आप इसे डूर मैंट बना रहे हैं पूजासन बना रहे हैं तो इसे पुराने कुनिये साड़ mutual इससे बनायेगा, अगर आप इसे थालबॉस या टेबल मैट बनाना चाहते हैं, तो आप इसे उन से भी बना सकते हैं, मैं एकरम से भी बना सकते हैं, लेकिन ये पुरानी चुन्नी या शाड़ी हमारे पास घर में बहुत ही पड़ी रहती हैं, और उनका पोद एच्छा सा प्रेंट्स ग्रूप में ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए साथ में जो बैल आइकोन है उसे प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच के कमेंट बोक्स में लिखके जरूर बताएगा कि आपको प्यारा सा डूर मैटे कैसा लगा देखेगा दो रंग में आप इसे तीन रंग में भी बना सकते हैं इस तरह से देखेगा यह बनाया यहां पर एक बार तीन डबल क्रोस या फिर दो चेन यह तो इसी तरह से चलता और यहां पर जो बीच में यह होल है अब की बार हमें यहां पर भी एक बार तीन बार डबल क्रोस या बनाना है जैसे यह मैंने यहां पर बनाया है तो चलिए मैं इस राउंड को कंप्लेट कर लेती हूँ इस तरह से अगले राउंड में फिर से बताऊंगी कि अगले राउ देखिएगा इस तरह से हमने इस राउंड को भी कंप्लेट कर लिया है देखिए कितना प्यारा सा कितना सुन्दर शावन के आता है तो देखिएगा फ्रेंड्स अब हम यहां पर इसे जो एक दो तीन तीन चेन बनाई थी तो तीसरी चेन में इसे स्लिप स्टीच कर देंगे इ हम सेकिंड कलर लगाएंगे तो सेकिंड कलर लगाने के लिए देखिएगा इस वाली पट्टी को छोड़ देंगे और यह वाली पट्टी ले लेंगे और इसको यहां पर टाइट कर देंगे ऐसे ठीक है ऐसे और आब हम तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन चेन बनाई इस दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया बनाए, दो चेन बनाएंगे, एक दो एक चीज़ का द्यान रखते जाएगा, आप इसे थोड़ा सा अलक यातों से बनाएं, लूज यातों से, ताकि हमारा यहां पर सिको डेना इस तरह से देखें बनाएंगे, तो बिलकुल फरफेक्ट तरीके से बनके आएगा, और फिर से देखेंगा, डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया दो डबल कुरोसिया और ये तीन बार डबल कुरोसिया बनाया देखिए पिछले राउंड में हमने यहां पर एक बार बनाये था तीन आपकी बार एक यहां पर बनाएंगे और एक यहां पर बनाएंगे तो इस तरह से हमारा बढ़ता चला जाएगा देखिएगा एक बार डब दो बार डबल कुरोशिया यह तीन बार डबल कुरोशिया फिर से इस होल में बनाएंगे तीन बार डबल कुरोशिया एक दो और ये ते तेन डबल कुरोसिया बनाए और आप देखिएगा इस वाले होल में डालेंगे इसमें यहां पर तेन बार डबल कुरोसिया बनाएंगे एक दो और ये तेन बार बनाया और दो चेन बनाएंगे एक दो दो चेन बनाएंगे वापिस इसी में फिर से बनाएंगे तेन बार डबल कुरोसिया यह हमारा सेम चलता जाएगा पहले हमने एक बना था दो बनाएं फिर एक दो तीन बन जाएंगे इसी तरह से बनता चला जाएगा आप इसे जितना मरजी बड़ा बनाना चाहें बना सकते हैं यह इसी तरह से बनता जाएगा और आप देखिएगा यहां पर फिर से तीन बाइड़ फल कुरूशिया बनाएंगे और ये देखिएगा इस तरह से हम इस पट्टी पे ऐसे एक गांठ लगा लेंगे आप ऐसे भी एड़ कर सकते ही से जोड कर भी इस तरह से गांठ लगा कर भी कर सकते हैं तो देखिएगा तीन बाइड़ फल कुरूशिया बनाना है आम यहां पर भी एक दो और ये तीन देखिएगा इस तरह से फिर से हम इसमें बनाएंगे एक दो तीन और फिर इस से आगे वाले में बनाएंगे एक दो तीन देखिएगा इस तरह से बनाते जाएंगे ऐसे यह देखिएगा इस तरह से हमारा बन के आएगा अब देखिएगा हम यहाँ पर पिंक कलर करेंगे और ते पहले हमने एक डालना फिर दो डाले अब की बार एक दो और तीन आ जाएगा इसी तरह से जितना भी बड़ा बनाना चाहें आप इसे बना सकते हैं जार आ जाएंगे पांच आ जाएंगे बड़ाया छोटा आप अपने साफ से इसे कर सकते हैं तो अब हम यहां पर देखिएगा सेकंड कलर लगाएंगे सेकंड कलर लगाने के लिए हमने इस तरह से देखिएगा इस सेकंड कलर को ऐसे लिया ऐसे और एक चेन दो चेन और तीन और इस ग्रीन वाले पट्टे को इस तरह से टाइट कर देंगे और इसी में तीन बार डबल क्रोसिया बनाएंगे एक हमने जो तीन चेन बनाई उससे डबल क्रोसिया गया और दो बार और बनाएंगे यह देखेगा ऐसे फिर दो चेन बनाएंगे एक दो दो चेन बनाएंगे वापिस इसी में तेन बार्ट फिर से डवल क्रोसिया बनाएंगे दो और एक तीन इस तरह से देखे ये बन किया गया है आप फिर इसमें हम तेन बार डवल क्रोसिया बनाएंगे ये जो बीच में हुल है इस पटी को यहीं छोड़ देंगे तो यहाप पर देखिएगा एक दो तेन फिर से इस से अगले वाले हुल में बनाएंगे अब की बार हमें तीन बार बनाने हैं यह हमारा दूसरा है यह देखिए हुआ फिर से से आगले वाले हुल में तीन बार बनाएंगे इस तरह से देखिए हैं फिर से यहाँ पर कोर्नर पर आ गए हैं यहाँ पर तीन बार डबल क्रोश यह बनाएंगे दो और यह तीन बार बनाया दो चेन बनाएंगे और आप इस इसी ओल में तेन बार फिर से बनाएंगे दो और यह तीन इस तरह से देखिएगा बनता जाएगा और इसी तरह से में इस पूरे राउंड को कम्प्लीट कर लेती हूं उसके बाद आप आप आपको दिखाऊंगे की बनके कैसे आएगा कि देखिएगा इस तरह से हमने इस को भी कम्प्लीट किया है तो यहां पर देखिएगा कि यह हमने एक बार बनाया दो बार बनाया और अब की बार तीन बार बनाएंगे देखिएगा यह दो डबल क्रोसिया और यह तीन डबल क्रोसिया देखिएगा अगर आप इसे लगातार बनाने वैठेंगे तो एक घंटे में मातरा आप इस पूरे ड़र मैट को कम्प्लीट कर सकते हैं और यहां पर देखिएगा जो हमने तीन चेन बनाई थी इस तीस तरी चेन में हम से स्लिप स्टिच कर देंगे और इस तरह से देखिएगा यह हमारा यहां पर बनके आएगा भूत ही प्यारा सा सुन्दर्शा लगने वाला इस तरह का हमारा डोर मैट बनके आएगा और बिलकुल अलग से में बनके आएगा आप देखिएगा आप यहां पर अलग इसी तरह से color change करते जाए जैसे मैंने आपको बताया है ये corner हमारे ये वाला ये वाला ये वाला और ये वाला corner same बनते जाएंगे यहाँ पर देखेगा पहले हमने एक बार बनाया फिर दो बार बनाएं एक और दो फिर एक दो तीन अब की बार हमारे चार बार आजाएंगे फिर पांच बार आजाएंगे जितना बड़ा बनाना चाहेंगे उसी इसाब से बनता चला जाएगा आप इसे जितना बड़ा बनाना चाहे बड़ा बना सकते हैं, छोटा बनाना चाहे छोटा बना सकते हैं, अगर इसे आप टेबल मैट बनाना चाहते हैं, थाल पोस बनाना चाहते हैं, तो आप इसे उन से भी बना सकते हैं, अगर आप इसे डोर मैट या पूजा असन बनाना च जाते हैं तो आप पुरानी या चुनी या साड़ी से बना सकते हैं तो भूध ही प्यारा सा है और भूध ही जल्दी बनके आने वाला है जुरूर ट्राइ कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखके जुरूर बताएगा कि आप कोई प्यारा सा टूर मैंट इसा लगा thank you